नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। आज हम आपको तुलसी माता के बारे में बताएंगे, तुलसी को कहाँ स्थापित करना चाहिए, कैसे गमले में रखना चाहिए और तुलसी माता कैसी होनी चाहिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तुलसी का गोल गमला, गोल क्यारा जिसमें आप तुलसी लगाते हैं वह ऐश्वर्य देता है और चौकोर गमला, चौकोर क्यारा आपकी धन संपदा और वंश बढ़ाता है। चौकोर कुंडा घर में होने से धन संपदा और सुख शांति बनी रहती है। तुलसी जी के गमले में या तुलसी जी के क्यारे में कभी भी शंकर जी को नहीं रखना चाहिए, ना ही नाग देवता को रखना चाहिए, क्योंकि उससे हमें दोष लगता है और दोष लगता है तो हमारे घर की सुख शांति चली जाती है। अगर आप लोग अपने घर में तुलसी के गमले में या फिर तुलसी के क्यारे में आपने शिवलिंग या फिर नाग देवता को रखा है तो उन्हें तुरंत ही वहाँ से हटा लीजिए, किसी ऐसे स्थान पर रखिए जहाँ पर आप उनकी रोज़ाना पूजा कर सकें और ऐसे गमले में रख दीजिए जहाँ सिर्फ उन्हें ही स्थापित कर पाएँ। तुलसी के गमले में सिर्फ तुलसी ही लगी होनी चाहिए और आप भगवान को नहलाएं तो उसका पानी भी तुलसी में ना डालें। सात तरह के कुंडों का व्याख्यान तुलसी का कहा गया है। मैं बताती हूँ सात तरह के कुंड किस तरीके के होने चाहिए। आप अपने घर में लगाएंगे तो सुख संपदा बनी रहेगी। पहला गोल, दूसरा चौकोर, तीसरा षट आकृति, चौथा त्रिवेणी, त्रिकोण भी लगा सकते हैं। शास्त्र कहता है जिसके घर में घर के टुकड़े हो रहे हों, घर के लोगों के विभाजन हो रहे हों, उन्हें त्रिकोण आकृति के गमले में या त्रिकोण आकृति के कुंड में तुलसी स्थापित करनी चाहिए। इससे घर में परिवार एक हो जाता है। पांचवा, यदि आपके गार्डन में या घर के बाहर ज़मीन में ही तुलसी अपने आप रोपण हो जाती है, ज़्यादा तुलसी उगने लगती है तो वह तरक्की तो देती है, उन्नति तो देती है, लेकिन वह सही नहीं होती, क्योंकि आते जाते उनको अनजाने में कोई उन पर थूक देता है या फिर कोई टच कर देता है, कुत्ते बिल्ली आकर के, जानवर आकर के उन्हें हाथ लगाते हैं, मुंह लगाते हैं या गंदगी कर जाते हैं। तो इस तरीके से आप तुलसी को ना लगाएं। तुलसी लगाएं तो व्यवस्थित जगह पर लगाएं, अपने घर के आंगन में लगाएं, चौकोर गमले में लगाएं, वो ज़्यादा शुभ माना गया है। छठा, तुलसी के कुंड को तीन धार पर यानी रस्सी से या तार से तीन त्रिकोण में बांध कर लटका देना वह बहुत गलत माना गया है। आपके घर में तरक्की तो आती है लेकिन वह बाहर की बाहर चली जाती है।
सातवां, तुलसी का कुंडा यानी तुलसी का गमला, क्यारा जो आपके घर के आंगन में है, वैसा ही आप एक छोटा सा चौकोर गमला, एक छोटा सा बिल्कुल ऐसा रखें कि जिसे आप रोज़ अपने मंदिर में ले जा सकें घर के अंदर। वहाँ आप पूजा करते वक्त उनकी भी पूजा करें, फिर लाकर बाहर रख दें। रोज़ इस क्रम में आप पूजा करें। छोटा गमला भी होना बहुत ज़रूरी होता है। घर में कथा या फिर कोई पूजा पाठ रखें तो तुलसी ज़रूर रखें। कार्तिक के महीने में भगवान के पास ज़रूर तुलसी का गमला रखें। घर के अंदर रोज़ तुलसी का गमला लाएं और बाहर रखें, उसे पूजा करने के बाद बाहर रख दिया करें। इस तरीके से आप तुलसी में रोज़ जल चढ़ाएं। आपके घर में तुलसी बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो भी करेगी और आपको अच्छा आशीर्वाद भी देगी।
आप लोग के मन में अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अधिक से अधिक लोगों तक इस चैनल को पहुंचाइए ताकि वे भी इस प्रकार की बातों को सुनें, समझें और अपने घर में इन्हीं को करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तभ्यम।